हमारे पहाडिय समाज की खामोसी एवं शिक्षित नहीं होने का फायदा अब विभागिये लोग भी उठाने लगे हैं साहवगंज जिले के धगोड़ा पहाड निवासी रामी पहाडिन की खामोसी का फायदा साहवगंज बन विभाग के इस्टाप महिंद्र ठाकूर ने उठाया वर्ष 2013 में जंगली हाती द्वारा छती ग्रस्त रामी पहाडिन का मकान जिसका मुआबजा बन विभाग द्वारा दिनांक 14.1.2015 को 8000 रुपय का चेक आया साहवगंज यूनियन बैंक आफ इंडिया में महिंद्र ठाकूर के साथ जाकर रामी पहाडिन ने पैसा निकासी किया बैंक के बाहर आने पर महिंद्र ठाकूर पूरे 8000 रुपय वहाँ से ठक कर चलता बना उनका घर कब तूटा था? अब डेर शाल हो गया उसका हाती तोड़ने का गाउं में और किसी कभी तूटा था? नहीं इसी कहीं और क्या क्या नुक्सान हुआ लगज़? टाली तोड़ दिया टाली ताली पची तीस गो टाली तोड़ दिया उसके बाद दो कुंटाल बरबटी तिन कुंटाल मक्काई अब बजड़ा दो एक कुंटाल आच्छा तो उसका आप कहीं अप्लिकेशन दिये थे? यह थे वनव कर ड़िकेशन देने कवात कब आया उनका पैसा? इक साल के बाद आगया है कितना पैसा था,ँट आठाचार उसके चेक मिला कि नहीं मिला खेजो मिलने के बाद लोग उनी बनाली दिए बैंक चले गए जो और युनियर वंग्व यूय बैंक का एक जए बीस किसके हाथ में म उसे के नाम से था तू- फिर चेक भान जाया अपलो चेक भी बन जाया रमी पाड़े उसके बाद इशकी पैसा ले ली जोर तो क्या हो था उसके बाद जो लने की अबाद है जोला में डालके आई थी आरी आते सामामें वही बिचोलया महेंदर की ट्रकूर उससे जोला चींकर रुपया ले लिया अच्छा महंदर ठाकूर है कौन ऐसे? ऐसे बिचोलिया है वो मैंने वन विबाग में रेंजर के तराब से काम करता हूँ मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया है क्योंकि रामी पहाडिन अपने पती की मिर्तियों के बाद अपने पांचों बच्चों को अकेले ही पाल रही है और वह मेरे समुदाय से भी है इसलिए मैं और मेरे समुदाय के लोग ये चाहते हैं कि महंदर ठाकूर पर सक्त कानूनी कारवाई करते हुए रामी पहाडिन को उसका पैसा दिलाया जाए इसलिए आप सभी वीडियो देखने वाले दर्सकों से मैं विंति करती हूँ कि रामी पहाडिन को उसका पैसा दिलाने के लिए तलजारी प्रखंट के थानप्रभारी उमेश राम को मुबाइल नंबर 966127 1155 पर फोन करके दवाब बनाए ताकि रामी पहाडिन को उसका पैसा मिल सके मैं शिखा कुमारी पहाडिन जिला साहिब गन जारखंट से इंडिया अनहट के लिए